हेलो फ्रेंड आज हम डिस्कस करेंगे बी एड पर्थम वर्ज कोर्स सेवन बी मैथट पेपर फिजिकल साइंस में जो प्रिविस सेर में कोश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में 2019 में जो सवाल पूछा गया वो इस तरह से डिस्क्राइब बाट ओरीजीन ऑफ साइंस टीचिंग इंडिया बारत में विज्ञान सिक्षन नया के उद्भव का वर्णन कीजिए बाटिक विज्ञान में पाठे चरिया सुधार की अवसकताओं की चर्चा करें इसके लावा यूनिट टू का जो सवाल है वो इस तरह से काफी इंपोटेंट सवाल है इस यूनिट का डिस्कस दा मेजर अब्जेक्टिफ्स ऑफ साइंस टीशिंग विज्ञान सिक्षन के परमुक उद्देशों का वर्णन कीजिए ऐसे सवाल हर साल पूछ जाते हैं विज्ञान सिक्षक के रूप में आप अध्यताओं में विज्ञानिक अभिट्टी का विकास किस परकार करेंगे चर्चा करें प्रेपियर और लेशन प्लान और फिजिकल साइंस ऑन इनी टॉपिक फॉर क्लास नाइंथ और तिंथ कक्षा नौ या दस के लिए बहुत एक विज्ञान के किसी परकारन पर एक पार्ट योजना का निर्मान करें या तो लेशन प्लान या यूनिट प्लान हर सेयल पूचा जाता दोनौं में से कोई एक टॉपिक पे लेशन प्लान बनाना ही या यूनिट प्लान बनाना यूनिट 3 में जो सवाल पूचा गया What are the different methods of teaching फिजिकल साइंस describe any one method बहुतिक विज्यान सिक्षन के विभिन वीधियां कौन कौन सी है किसी एक वीधि की व्याख्या करें कोश्चन आठ है कि how can cooperative collaborative learning be useful in physical science teaching cooperative और collaborative learning continuously ये सवाल पूछा हो जाता है बहुतिक विज्यान सिक्षन में सहकारी शहयोगातमक अधिकम किस परकार से लापकारी हो सकते हैं चर्चा करें unit 4 में सवाल पूछा गया discuss the steps of test design in physical science बहुतिक विज्यान में परिक्षन डिजाइन के सोपानों की चर्चा करें और चौथा ही unit में last question है discuss the shifting trends in assessment in physical science teaching बहुतिक विज्यान सिक्षन में आकलन के बदलते हुए परिविर्तियों की विवेशना करें तो total 10 question में पांच question करना होता है हर unit से एक सवाल बनाने होते हैं 2018 में जो सवाल पूछा गया वो इस तरह से group A में briefly explain PRJ's stages of development with reference to learning concept in physical science भहुतिक विज्यान में सिखने के परत्या के संदर्व में प्याजे के विकास के अस्तर की संचिप्त वियाख्या करें दूसरा सवाल है explain the major highlights in BCF 2008 with regard to physical science curriculum बिहार curriculum framework 2008 में वढ़ने तो भहुतिक विज्यान पार्ठी करम से संबंदित पर्मुक अंसों का वढ़न करें कोशन थिरी है describe the process for developing democracy and equity through science teaching विज्यान सिक्षन द्वारा लोकतंत्र और समता के विकास की परिक्रिया के वियाख्या करें इसी तरह से गुरूप B में जो सवाल पूछा गया what are the aim and objectives of teaching physical science at secondary level explain मादमिक अस्तर पे भौत एक विज्यान सिक्षन के लक्ष एवं उद्देस क्या क्या है वर्णन करें पांच नमबर कोशन है enumerate the essential qualities of a good textbook in physical science and examine whether the present textbook of secondary school satisfy these qualities भौत एक विज्यान के एक अच्छे पाटे पुस्तक के परवुक गुनों की एक सूची बनाएं एवं यह जांच करें कि क्या मादमिक विद्द्यालों के वर्तमान पाटे पुस्तक इन गुनों की पुर्ति करते हैं कोशन 6 है prepare a unit plan of your choice from any unit of physical science at secondary level मादमिक अस्तर पे बहुत एक विज्यान के किसी एक पसंदीदा एकाई के लिए एकाई योजदा तयार करें इसके अलावा गुरुप C में जो सवाल पूछा गया है what are the different strategies in teaching learning process of physical science describe any one strategy which you considered most effective for teaching physical science at secondary schools बहुत इक विज्यान के सिक्षन अधिकम परवीदी से संबंदित विविन रणनितियां कौन-कौन सी है मादमिक विद्यालों में बहुत इक विग्यान सिक्षन है तो आपके अनुसार किसी एक परवावी रणनिती का वर्णन कीजिए question 8 जो है वो describe how cooperative learning fill the need of heterogeneous classroom for learning physical science यानि cooperative and collaborative learning से सवाल continuously रहता है सहकारी सिखना के इस परकार से बहुत इक विग्यान सिक्षन में विजाती है कक्षा के अवसकताओं को पूरा करता है वर्णन करें group C में जो 2018 में last question पूछा गया वो है what are the different issues in assessment in physical science explain बहुतिक विज्ञान सिक्षन में आकलन समदित परमुक मुद्दे क्या क्या है वर्णन की करें अब हम बात करते हैं 2017 में जो सवाल पूछेगे group A में what recommendations are made by NPE 1986 and NCF 2005 for science teaching in India यानि NPE 1986 एवं NCF 2005 में भारत में विज्ञान सिक्षन है तो क्या क्या अनुमोदित क्या गया है विविश्णा करें यानि विज्ञान सिक्षन के बारे में National Policy on Education 1986 और National Curriculum Framework 2005 में क्या क्या कहा गया है उसके बारे में चर्जा करें question to a how can you develop scientific attitude among learners explain सिक्षार्तियों में विविर्थी कैसे विक्सित करेंगे वर्णन करेंगे यह सवाल 2019 में भी पूछा गया है तो 2017 का question होता है 2019 में पूछा जाता है तो इसी तरह से 2020 में 2018 का maximum question पूछा जाएगा explain तीसरा question है explain critical and realistic approaches of learning physical science भहतिक विज्ञान के सीखने के समिक्षात्मक एवं वास्तविक उपागमों की चर्चा करें group B में है as a science teacher how can you organize different approaches for better understanding of science explain in detail एक विज्ञान सिक्षक के रूप में विज्ञान के बहतर समझ के लिए आप किन-किन उपागमों को एकक्रित करना चाहेंगे विस्तार चे चर्चा करें question 5 what do you understand by curriculum discuss the basic principles of constructions of science curriculum at secondary level यानि पाठे चर्या से आप क्या समझते हैं माधमिक अस्तर पर विज्ञान पाठे चर्या के निर्मान के आधारबुत सिधानतों का वर्नन करें यानि यहाँ पर principle of constructions of science curriculum की बात हो रही है question 6 what are the aim and general objectives of teaching science at secondary level explain यानि माधमिक अस्तर पर विज्ञान सिक्षन के लक्ष एवं समान उद्दिस क्या-क्या है चर्चा करें इसके अलावा जो सवाल पूछा गया group B में 7th question explain the main characteristic of learning plan of a topic from science at secondary level यानि माधमिक अस्तर पर विज्ञान की किसी एक परकरन में सिखने की योजनाओं की मुख विसेस्ताओं का वर्नन करें group C में 8 number सवाल है what is constructivism approach of learning science how does it differ from traditional approach explain your views यानि विज्ञान सिखने के surgeon परक उपागम कौन से या किस परकार परमपरिक उपागम से भी ने अपनी रायवेक्ट करें question 9 is what are issues of assessment of physical science how can you resolve them बहुत एक विज्ञान के आकलन के कौन-कौन से मुद्ध है आप इसका निराकरन कैसे करेंगे यानि की assessment से related सवाल भी आते है question number group C का जो last है 2017 का write short notes on any two of the flowing यानि निमलिकित में किनी दो पर संचिप ट्रिप्रेनिरा लेखे यह collaborative learning सामोहिक उपागम remedial teaching उपचार आत्मक सिक्षन problem solving skills समस्य समाधान कोसल या difference between syllabus and curriculum पाठ करम और पाठ चरिया में अंतर यानि इस चारो में से किसी दो पे short notes लिखना है तो इस तरह से पात सवाल बनाने होते हैं 40 marks के total सवाल होते हैं तो दोस्तों आप अगर इन सारे सवालों के answer लिख लेते हैं तो आसानी से आप exam में बढ़िया number ला सकते हैं अभी आप देख रहे थे AR concept learning अगर हमको आपको हमारी वीडियो अच्छे लगती है तो हमारी वीडियो को like करें साथ ही हमारी चैनल को subscribe भी करें धन्यवाद